नमस्कार डेली डारी न्यूज में आप सभी ही का स्वागत है दोस्तो अगर आप भी महेंदर सिंग धौनी के फैन हो तो इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करें और इस वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलें और हाँ कॉमेंट बॉक्स में ये बताना ना भूलें कि रोहिस सर्मा ने जो गंदा पना आप महेंदर सिंग धौनी के बलत दिखाया है वो गलत है नहीं आपको बता दे कि रोहिस सर्मा ने ऐसा क्या कहा जो सभी भारतिय फैन्स को चुप सकता है आपको बता दे कि मैच जीतने के बाद रोहिस सर्मा ने ये कहा कि उनके बल्ले बाजों ने अच्छा ब्रदसन नहीं किया और खास कर महेंदर सिंग धौनी से ऐसी उनमी नहीं थी कि वो ऐसे छोड़ी टीम के खलाप चल्दी आउट हो जाएंगे उन्होंने सारे इसारों में ये बात करी लेकिन सभी को समझ में आ गया कि वो किस की तरफ से ये बात कर रहे थे आप पता है कि महेंदर सिंग धौनी आज बिना खाता खोले आउट हो गए थे लेकिन ये अक्सर ऐसा किर्केट में होता है आप कता थे कि महिंदर सिंग धौनी की कीपिंग में भी आज कुछ गलतिया रही जिसको भी रोहिस सर्वा ने इन डारेक्ट बे में टार्गेट किया रोहिस सर्वा ने क्या कहा ये भी सुन लीजे आप महिंदर सिंग धुनि के लिए खहा होगा क्योंकि महिंदर सिंग धुनि बड़े खिलाडी है और उनको भार करना सायद रोहिश सर्मा को भारी पढ़ सकता है लेकिन उन्होंना टीम को आगे करते हुए बात कहिए अगर आप भी ऐसा ही मानते के रोहिश सर्मा सही है